सब्सटीट्यूशन मेथड से linear equation in two variables को अभी हम सॉल्व करना सीखेंगे, तो आप इस video को पूरा देखिए। इसमें हमें करना क्या है, पहला स्टेप कि इन इक्वेशन को इस प्रकार से नंबर दे दो, इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू। उसके बाद हम दोनों में से किसी एक इक्वेशन से एक वेरिएबल की वैल्यू प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पे इक्वेशन दो से मैं x की वैल्यू प्राप्त करता हूँ। तो देखिए ये माइनस का y है, इसको दूसरी ओर पक्षांतरित करेंगे, ट्रांसफ़र करेंगे तो प्लस का हो जाएगा। हम जानते हैं कि पक्षांतरण करने पर, ट्रांसफ़र करने पर चिन्ह बदल जाता है। अब उसके बाद इसको इक्वेशन नंबर थ्री दे दिया। अब क्या करना है, जो इक्वेशन थ्री से x का वैल्यू है वो इक्वेशन एक में पुट करना है। यहाँ पे महत्वपूर्ण बात क्या है, यहाँ पे x का वैल्यू हमने जिस इक्वेशन से लिया है उसे वापस उसी में पुट नहीं करना है। जैसे दो से लिया है तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप दो में पुट कर दें, तो आपका वहाँ पे क्या आ जाएगा, पूरा वैल्यू गलत हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है, उसको दूसरी इक्वेशन में पुट करना है। तो यहाँ पे हमने इक्वेशन थ्री से इक्वेशन वन में पुट किया x का वैल्यू, तो हमारे पास ये आ गया। ओके, x की जगह क्या पुट किया, फोर प्लस वाई, और ये प्लस का वाई बराबर चौदह, y plus y two y, ये जो फोर है इसको दूसरी ओर भेज देंगे तो हम जानते हैं इसका चिन्ह बदल जाएगा, प्लस का है माइनस का हो गया, चौदह में से चार गया, आ गया दस, टू वाई बराबर दस, ये टू दूसरी ओर भेजेंगे तो इसके भाग में आ जाएगा, तो वाई बराबर अपना आ गया पाँच। अब जो ये वैल्यू आई है वाई की, ये वापस इस तीन में पुट करेंगे तो आपके पास x की वैल्यू क्या आ जाती है, बराबर नाइन आ जाती है। तो इस प्रकार से हमने आसानी से अभी इस दो मिनट के video में अपना सब्सटीट्यूशन मेथड को समझा। अन्य video देखने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट करें।